हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है रवि और आप सभी का मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Ravi study GK पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए सभी एग्जाम के लिए और करंट अफेयर का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक टॉपिक का नाम है भारत में पहला 2024, जिसे कि हम first in India 2024 भी बोलते हैं। इस टॉपिक से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट 100 क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। फ्रेंड, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते थे इस टॉपिक से रिलेटेड जनवरी से लेकर जून तक के, वो सभी क्वेश्चन मैंने अपनी वीडियो में ऐड कर दिए हैं। अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हो ना फ्रेंड्स, एग्जाम में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है मेरी इस वीडियो से। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले आपको बताना चाहता हूँ कि मेरी डेली करंट अफेयर की जो क्लास है ना, वो स्टार्ट हो चुकी है current affairs by Ravi YouTube channel पर रोज़ सुबह पाँच बजे क्लास आती है और यकीन मानिए सबसे बेस्ट करंट अफेयर पढ़ाया जाता है। डेली के मोस्ट इंपॉर्टेंट पंद्रह क्वेश्चन कम टाइम में डिटेल में पढ़ाए जाते हैं। तो एक बार आप क्लास लेके ज़रूर देखना current affairs by Ravi YouTube channel पर। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, भारत के किस शहर में खगोलीय पर्यटकों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से पहली नक्षत्र सभा का आयोजन किया गया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, उत्तराखंड के मसूरी शहर में। डिटेल में अगर हम समझें इस क्वेश्चन को, राज्य में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए उत्तराखंड सरकार ने मसूरी में नक्षत्र सभा के नाम से अपनी तरह का पहला खगोल पर्यटन आयोजित किया है। इसका उद्देश्य कई प्रकार की गतिविधियों की पेशकश करेगा, जिसमें तारों को देखना, विशेष सौर अवलोकन, एस्ट्रोग्राफी प्रतियोगिता, तारों के अवलोकन हेतु शिविर लगाना वह अन्य शामिल हैं। ये आपको ध्यान रखना है। और भारत का जो पहला नक्षत्र सभा है, इसका आयोजन हुआ मसूरी उत्तराखंड में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, विजिंजम पोर्ट को भारत के पहले पूर्ण विकसित गहरे पानी का ट्रांसशिपमेंट पोर्ट के रूप में मंजूरी मिल गई है। यह किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, केरल राज्य में। इंपॉर्टेंट पॉइंट से अगर हम समझें इस क्वेश्चन को, केरल में अदानी समूह के विजिंजम पोर्ट को भारत के पहले ट्रांसशिपमेंट पोर्ट के रूप में संचालित करने के लिए शिपिंग मंत्रालय से मंजूरी मिल गई है। ट्रांसशिपमेंट बंदरगाह पारगमन केंद्र है जहां एक जहाज से माल को उसके अंतिम गंतव्य के रास्ते पर दूसरे जहाज में स्थानांतरित किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, पहली बार मैनलैंड सीरो का फोटोग्राफिक दस्तावेजीकरण कहाँ किया गया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, असम में। डिटेल में अगर हम समझें, जैव विविधता संरक्षण के लिए एक महत्वपूर्ण विकास में असम के रायमोना राष्ट्रीय उद्यान में मेनलैंड सीरो का पहला फोटोग्राफिक साक्ष्य दर्ज किया गया। यह एक स्तनपायी प्राणी है जो बकरी और मृग के मिश्रित रूप में दिखता है। तो फ्रेंड्स, यह फोटो में देख सकते हो, ये है मेनलैंड सीरो।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। जून 2024 में बेहतर न्याय प्रदान करने के लिए किस राज्य ने पहली गवाह संरक्षण योजना को मंजूरी दी है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, असम राज्य ने। एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है। डिटेल में अगर हम समझें, असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा ने निष्पक्ष न्याय वितरण प्रणाली सुनिश्चित करने के लिए राज्य की पहली गवाह संरक्षण योजना को मंजूरी दी है। इस योजना का उद्देश्य गवाहों को सुरक्षा सुनिश्चित करना है। इससे देश के दंडिक न्याय प्रणाली मजबूत होगी और राष्ट्रीय सुरक्षा में भी सुधार होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, जुलाई 2024 में भारत द्वारा पहली बार छियालीसवें यूनेस्को विश्व धरोहर समिति सत्र की मेजबानी कहाँ की जाएगी? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी, नई दिल्ली में। नई दिल्ली का जो भारत मंडपम है यहाँ पर आयोजित होगा। डिटेल में अगर हम समझें, यह प्रतिष्ठित सम्मेलन नई दिल्ली के भारत मंडपम में होगा, जिसमें वैश्विक सांस्कृतिक महत्व के मामलों पर चर्चा और निर्णय लेने के लिए दुनिया भर के प्रतिनिधि एक साथ आएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस देश ने पहली बार नए बैंक के नोटों में होलोग्राफिक तकनीक का इस्तेमाल शुरू किया है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी, जापान। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, जापान ने नए मुद्रा डिज़ाइन में अपने नवीनतम नवाचार का अनावरण किया है, जिसमें नए बैंक नोटों में होलोग्राफिक तकनीक को शामिल किया गया है। होलोग्राफिक प्रौद्योगिकी थ्री डी जैसी छवियां बनाती है जो विभिन्न कोणों से देखने पर बदल जाती है, जिससे बैंक नोट सुरक्षा सुविधाओं में जटिलता की एक परत जुड़ जाती है। यह पहल वित्तीय धोखाधड़ी के खिलाफ वैश्विक लड़ाई में आगे रहने के लिए जापान की प्रतिबद्धता को रेखांकित करती है। अगला क्वेश्चन है हमारा, एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जुलाई 2024 में महिला टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक बनाने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन बनी है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option C, Shafali Verma. Detail में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, शेफाली वर्मा ने टेस्ट इतिहास का सबसे तेज दोहरा शतक लगाया। उन्होंने अपने करियर के इस पहले दोहरे शतक को एक सौ चौरानवे गेंद में पूरा किया और ऑस्ट्रेलिया की एनाबेल सदरलैंड का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, जिन्होंने इसी साल दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ 248 गेंद पर दोहरा शतक लगाया था। अगला क्वेश्चन है हमारा, जुलाई 2024 में किस कंपनी ने फ्रीडम 125 नामक दुनिया की पहली सीएनजी मोटरसाइकिल पेश की है? राइट आंसर हो जाता है option C, Bajaj auto limited. ये आपको ध्यान रखना है। डिटेल में अगर हम समझें, बजाज ऑटो लिमिटेड ने दुनिया की पहली सीएनजी मोटरसाइकिल को लॉन्च किया। कंपनी ने इसे फ्रीडम 125 सीएनजी नाम दिया है। यह अभिनव वाहन ऑटोमोटिव क्षेत्र में पर्यावरणीय स्थिरता और लागत दक्षा, दक्षता की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। कंपनी ने इसमें हाइब्रिड सीएनजी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया है।
अगला क्वेश्चन है हमारा, जून 2024 में यूनेस्को द्वारा कोझिकोड को भारत का पहला साहित्य का शहर घोषित किया गया है, यह किस राज्य में है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, केरल में स्थित है कोझिकोड, जो कि बन गया है भारत का पहला साहित्य का शहर। डिटेल में अगर हम समझें, उत्तरी केरल में स्थित कोझिकोड को यूनेस्को द्वारा आधिकारिक तौर पर भारत का पहला साहित्य का शहर घोषित किया गया है। यह प्रतिष्ठित मान्यता शहर की समृद्धि, साहित्यिक विरासत और सांस्कृतिक महत्व को उजागर करती है। अगला क्वेश्चन है हमारा, जीव जंतुओं की व्यापक सूची fauna of India checklist portal तैयार करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा बना है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए, हमारा प्यारा भारत। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, fauna of India checklist portal के जरिए सभी जीवों की सूची के वर्गीकरण में वैज्ञानिकों, शिक्षाविदों, शोधकर्ताओं, संरक्षण प्रबंधकों और नीति निर्माताओं का उल्लेखनीय मदद मिलेगी। इसके साथ ही भारत अपनी संपूर्ण जीव जनसंख्या, जिसमें कि एक लाख एक, एक लाख चार हज़ार पाँच सौ इकसठ प्रजातियों की चेकलिस्ट तैयार करने वाला विश्व का पहला देश भी बन गया है। अगला क्वेश्चन है, मई 2024 में दुनिया का पहला सिक्स जी डिवाइस किस देश ने लॉन्च किया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी, जापान। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, दुनिया के पहले सिक्स जी डिवाइस का जो प्रोटोटाइप है जापान ने पेश किया है। यह फाइव जी की तुलना में 20 गुना तेज़ी से काम करता है। यह डिवाइस 300 फीट तक के एरिया को कवर करने में सक्षम है। जापान जो है एशिया में स्थित है, राजधानी टोक्यो है, मुद्रा इसकी येन है, प्रधानमंत्री हैं फूमियो किशिदा जापान के। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत ने पहली बार ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल किस देश को निर्यात किया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी, फिलीपींस। ये आपको ध्यान रखना है। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, भारत ने जनवरी 2022 में फिलीपींस से ब्रह्मोस मिसाइल की बिक्री के लिए 375 मिलियन डॉलर की डील की थी। इन मिसाइलों की स्पीड 2.8 मैक और मारक क्षमता 290 किलोमीटर है। ब्रह्मोस एक कम दूरी की रैमजेट सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। इसे पनडुब्बी से, पानी के जहाज़ से, विमान से या ज़मीन से भी छोड़ा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, सतलुज जल विद्युत निगम यानी कि एस जे वी एन ने देश के पहले बहुउद्देशीय ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट का उद्घाटन कहाँ पर किया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी, झाकड़ी, हिमाचल प्रदेश में। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, यह परियोजना देश का पहला बहुउद्देशीय हरित हाइड्रोजन उत्पादन संयंत्र है। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाइब्रिड तकनीक का इस्तेमाल करने वाला भारत का पहला स्टेडियम कौन सा बना है?
राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी, हिमाचल प्रदेश का जो धर्मशाला स्टेडियम है ना, ये भारत का पहला स्टेडियम बना है जो कि हाइब्रिड तकनीक का इस्तेमाल करेगा। और फ्रेंड्स अगर हम ये बात करें ना कि जो हाइब्रिड पिच है ये हो, होता क्या है, जो हाइब्रिड पिच होता है ना फ्रेंड्स, बेसिकली क्या होता है, ये प्लास्टिक के फाइबर के बने होते हैं, ठीक है। और इनका इस्तेमाल हम इसलिए करते हैं क्योंकि इसमें ना जो मतलब मरम्मत की जो आवश्यकता होती है ना वो बहुत ही कम होती है। क्योंकि आप सभी को पता है कि जो धर्मशाला स्टेडियम है हिमाचल प्रदेश का पहाड़ी एरिया पर स्थित है और यहाँ पर क्या होता है कि मेंटेनेंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, कभी ज़्यादा बारिश हो जाती है, तो इसलिए यहाँ पर ना अब हाइब्रिड पिच का इस्तेमाल किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है हमारा, अप्रैल 2024 में लक्षद्वीप में शाखा खोलने वाला पहला निजी बैंक कौन सा बन गया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का option A, H D F C bank. Detail में अगर हम समझें, निजी ऋणदाता H D F C bank ने लक्षद्वीप के कवरत्ती द्वीप में एक शाखा खोली है, जिससे यह केंद्र शासित प्रदेश में उपस्थिति रखने वाला एकमात्र निजी क्षेत्र का बैंक बन गया है। ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो सेवा का उद्घाटन किया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी, पश्चिम बंगाल के कोलकाता में। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो सेवा का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। यह हुगली नदी के नीचे स्थित है जो कोलकाता और हावड़ा को विभाजित करती है। सुरंग नदी के तल से तेरह मीटर नीचे और सतह स्तर से तैंतीस मीटर नीचे स्थित है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारत के सबसे लंबे केबल स्टे ब्रिज जिसका नाम है सुदर्शन ब्रिज का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, गुजरात के द्वारका में। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, इसका उद्घाटन किया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। यह ब्रिज ओखा मुख्य भूमि और बेट द्वारका द्वीप को जोड़ता है। सुदर्शन सेतु, जिसे पहले सिग्नेचर ब्रिज के नाम से जाना जाता था, इसका निर्माण 979 करोड़ की लागत से किया गया है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में दुनिया की पहली वैदिक घड़ी स्थापित की गई है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, मध्य प्रदेश के उज्जैन में। ये आपको ध्यान रखना है। डिटेल में अगर हम समझें, दुनिया की पहली वैदिक घड़ी जो प्राचीन भारतीय पारंपरिक पंचांग के अनुसार समय दिखाएगी, तैयार कर मध्य प्रदेश के उज्जैन जिले में स्थापित की गई है। पीएम नरेंद्र मोदी जी ने 1 मार्च 2024 को शहर के जंतर मंतर बने पचासी फीट ऊंचे टावर पर स्थापित वैदिक घड़ी का वर्चुअल उद्घाटन करा है। अगला क्वेश्चन है हमारा, फरवरी 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किस राज्य के पहले रेलवे स्टेशन रंगपो स्टेशन की आधारशिला रखी है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, सिक्किम। डिटेल में अगर हम समझें, सिक्किम के पहले सिक्किम में पहले कोई भी रेलवे लाइन नहीं थी। यह सिक्किम के लोगों के लिए कनेक्टिविटी का तीसरा माध्यम है। अभी तक लोग यहाँ सड़क और हवाई मार्ग से यात्रा कर रहे थे।
अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी को समर्पित 120 फीट ऊंचा देश का पहला तांबे के आवरण वाला सबसे बड़ा बापू टावर कहाँ स्थापित किया गया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए, पटना, बिहार में। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में मुझे अपना फीडबैक भी दें कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है और आपको अगला वीडियो किस टॉपिक पे पढ़ना है वो भी आप मुझे ज़रूर बताएं। और आपको ना मैं थोड़ी देर के बाद बताने वाला हूँ कि जो आपके Ravi Sir की जो अर्धवार्षिकी eBOOK है ना Current Affairs की, जनवरी से लेकर जून तक की, जिसमें कि पाँच हज़ार क्वेश्चन है, वो लॉन्च हो चुकी है। ये वेबसाइट है हमारी, गूगल पर जाके आप सर्च करिए और इसे बाय करके अपने exam की तैयारी को बहुत मजबूत बना सकते हो। लास्ट में आपको मैं कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 2024 के अंत में 21 हवाई अड्डों वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उत्तर प्रदेश। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, 2024 के अंत में नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के बाद यह एकमात्र हवाई अड्डा, एकमात्र राज्य बन जाएगा जहां पांच अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे होंगे। ठीक है, तो ये जो पांच अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे होंगे ना, ये कौन-कौन से हैं? महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अयोध्या में, कुशीनगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कुशीनगर में, चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा लखनऊ में, लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा वाराणसी में, नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर? नोएडा में। ठीक है, ये पांच अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में। और टोटल मिला के 21 हवाई अड्डे हो जाएंगे अगर बाकी हवाई अड्डे को भी अगर आप ऐड ऑन कर लेते हो तो। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत ने अपनी पहली स्वदेशी एंटी रेडिएशन मिसाइल रुद्रम वन का सफल परीक्षण किया, इसे किसके द्वारा विकसित किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, डीआरडीओ के द्वारा। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, भारत ने अपनी पहली स्वदेशी एंटी रेडिएशन मिसाइल रुद्रम वन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया। इसे डीआरडीओ ने भारतीय वायुसेना के लिए विकसित किया है। इस मिसाइल को भारतीय वायुसेना यानी कि इंडियन एयरफोर्स के सुखोई थर्टी एम के वन लड़ाकू विमानों के साथ एकीकृत किया गया है, जो भारत की रक्षा क्षमताओं में पर्याप्त वृद्धि को दर्शाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, जून 2024 में किस राज्य सरकार ने जनता भवन सौर परियोजना का उद्घाटन किया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, असम। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, हरित ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए असम के मुख्यमंत्री डॉक्टर हिमंत बिस्वा शर्मा ने जनता भवन सौर परियोजना का उद्घाटन किया। और इसी के साथ आपको मैं बताना चाहता हूँ कि असम ग्रीन सेक्रेटेरिएट देश का पहला हरित सचिवालय बन गया है। तो आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में, बताओ कि हमारे देश, हमारे भारत का सबसे, हमारे भारत का पहला हरित सचिवालय कौन सा है? आप बोलोगे असम ग्रीन सेक्रेटेरिएट। यह 2.5 मेगावाट बिजली उत्पादन क्षमता वाली ग्रिड से जुड़ी छत और ज़मीन पर स्थापित सौर पीवी प्रणाली है।
अगला क्वेश्चन, जून 2024 में भारतीय रेलवे ने दुनिया के सबसे ऊंचे पुल चिनाब रेलवे ब्रिज पर सफल निरीक्षण किया। यह पुल कहाँ पर स्थित है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए, जम्मू कश्मीर में। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, रेलवे अधिकारियों ने रामबन जिले के संगलदान और जम्मू कश्मीर के रियासी के बीच नवनिर्मित चिनाब रेलवे पुल का निरीक्षण किया है, जिसके अंतर्गत पहली ट्रायल ट्रेन संगलदान से रियासी तक सफलतापूर्वक चली है। चिनाब नदी से लगभग 359 मीटर ऊपर बना यह पुल दुनिया का सबसे ऊंचा रेल पुल है। कश्मीर में स्थित चिनाब ब्रिज पेरिस के एफिल टावर से भी ऊंचा है। अगला क्वेश्चन है हमारा, वर्ष 2024 में दुनिया का पहला लकड़ी से बना उपग्रह लिग्नोसेट किस देश द्वारा बनाया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जापान के द्वारा। जो लकड़ी का बना हुआ जो उपग्रह है ना, इसका नाम है लिग्नोसेट, ये भी आपको ध्यान रखना है। डिटेल में अगर हम समझें, जापानी शोधकर्ताओं ने दुनिया का पहला लकड़ी का उपग्रह बनाया है। इस छोटे घनाकार यान को सितंबर में स्पेसएक्स रॉकेट के जरिए प्रक्षेपित किया जाएगा। क्योटो विश्वविद्यालय और लकड़ी काटने वाली कंपनी सुमितोमो फॉरेस्ट्री के वैज्ञानिकों द्वारा विकसित प्रायोगिक उपग्रह का प्रत्येक पक्ष केवल 10 सेंटीमीटर का है। अगला क्वेश्चन है हमारा, गिद्धों की एशियन किंग प्रजाति के लिए दुनिया का पहला जटायु संरक्षण और प्रजनन केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, महाराजगंज, उत्तर प्रदेश में। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, उत्तर प्रदेश के महाराजगंज में गिद्धों की एशियन किंग प्रजाति के लिए दुनिया का पहला संरक्षण और प्रजनन केंद्र स्थापित किया गया है। केंद्र का नाम है जटायु संरक्षण और प्रजनन केंद्र। अगला क्वेश्चन है हमारा, जून 2024 में समलैंगिक विवाह को मान्यता देने वाला पहला दक्षिण एशियाई देश कौन सा बन गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, थाईलैंड। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, थाईलैंड की संसद ने समलैंगिक विवाह को कानूनी मान्यता देने वाले एक विधेयक को पारित कर दिया है। विवाह समानता विधेयक किसी भी लिंग के विवाहित साथियों को पूर्ण कानूनी, वित्तीय और चिकित्सा अधिकार प्रदान करता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, मार्च 2024 में दुनिया के पहले ओम के आकार का मंदिर का उद्घाटन कहाँ किया गया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी, राजस्थान के पाली में। ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, मार्च 2024 में मैडम तुसाद म्यूजियम दुबई में मोम की प्रतिमा पाने वाले पहले दक्षिण भारतीय अभिनेता कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, अल्लू अर्जुन। अगला क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश का पहला बायोप्लास्टिक पार्क किस स्थान पर स्थापित किया जाएगा? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी, लखीमपुरी, लखीमपुर खीरी।
डिटेल में अगर हम समझें बायोप्लास्टिक क्या है ये जानते हैं। बायोप्लास्टिक सामान्य प्लास्टिक से अलग होते हैं क्योंकि ये सेल्यूलोज और स्टार्च जैसे प्राकृतिक पॉलीमर से बने होते हैं जो पौधों या खेत के कचरे से आते हैं। अगला क्वेश्चन है, जुलाई 2024 में किस देश के आदित्य एल वन ने पहली हेलो कक्षा पूरी की है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी भारत। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने घोषणा की है कि भारत के प्रथम सौर मिशन आदित्य एल वन ने सूर्य पृथ्वी एल वन बिंदु के चारों ओर अपनी हेलो कक्षा पूरी कर ली है। 2 सितंबर 2023 को प्रक्षेपित आदित्य एल वन अंतरिक्ष यान को 6 जनवरी 2024 को उसकी लक्षित हेलो कक्षा में स्थापित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2024 में कौन सा देश अपने पहले बहुराष्ट्रीय अभ्यास तरंग शक्ति का आयोजन करेगा? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए भारत। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, यह भारतीय वायुसेना द्वारा आयोजित किया जाने वाला पहला बहुराष्ट्रीय अभ्यास है। तरंग शक्ति में फ्रांस, ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और जापान जैसी कई प्रमुख वायुसेनाएं शामिल होंगी। इसके अलावा छह अन्य देशों को पर्यवेक्षकों के रूप में आमंत्रित किया गया है। नेक्स्ट है, जून 2024 में किसने अंतरिक्ष में 1000 दिन बिताने वाले पहले व्यक्ति बनकर एक ऐतिहासिक उपलब्धि हासिल की है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ओलेग कोनोनेंको। ये नाम आपको ध्यान रखना है, ये फोटो है ओलेग कोनोनेंको की। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, 59 वर्षीय रूसी अंतरिक्ष यात्री ओलेग कोनोनेंको ने अंतरिक्ष में 1000 दिन बिताने वाले पहले व्यक्ति बनकर एक ऐतिहासिक उपलब्धि हासिल की है। रॉसकॉस्मोस द्वारा घोषित यह उपलब्धि कोनोनेंको के अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन के पांचवें मिशन के दौरान हासिल की गई, जो 15 सितंबर 2023 को शुरू हुआ था। ये नाम आपने ध्यान रखना है ओलेग कोनोनेंको, और ये रॉसकॉस्मोस रॉसकॉस्मोस जो कि रूस की स्पेस एजेंसी है, इसके एस्ट्रोनॉट हैं। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2024 में भारत का पहला इलेक्ट्रिक वाहन यानी कि ईवी इंडेक्स किसने जारी किया है? राइट आंसर हो जाएगा option B NSE index limited. Detail में अगर हम समझें, भारतीय शेयर बाजार एनएसई की एक इकाई एनएसई इंडेक्स लिमिटेड ने भारत का पहला इलेक्ट्रिक वाहन इंडेक्स लॉन्च किया। इस इंडेक्स का नाम है Nifty EV and new age automotive index. यह इंडेक्स इलेक्ट्रिक वाहन बनाने वाली कंपनियों और नई तकनीक वाली गाड़ियों और इससे जुड़ी टेक्नोलॉजी बनाने वाली कंपनियों के प्रदर्शन को ट्रैक करेगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, वर्ष 2024 में मासिक धर्म नीति अवकाश प्रारंभ करने वाला देश का पहला उच्च न्यायालय कौन सा है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी सिक्किम। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, सिक्किम उच्च न्यायालय ने अपनी महिला कर्मचारियों के लिए मासिक धर्म अवकाश नीति शुरू की है। अधिसूचना में निर्देशित किया गया है कि महिला कर्मचारी हर महीने 2-3 दिन की मासिक धर्म छुट्टी का लाभ उठा सकती हैं।
अगला क्वेश्चन है, पहला अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 11 जून 2024 को पहला अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया गया। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने एक नया अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस मनाने का प्रस्ताव पारित किया है। 11 जून 2024 को विश्व में पहले अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस का आयोजन किया गया। इसका उद्देश्य बच्चों के खेलने के अधिकार की रक्षा और समर्थन की आवश्यकता पर ध्यान के आकर्षित करना भी है। नेक्स्ट है, जुलाई 2024 में ब्रिटेन की पहली महिला वित्त मंत्री कौन बनी है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रेशेल रीव्स। ये आपको ध्यान रखना है। डिटेल में अगर हम समझें, ब्रिटेन की बात हुई है, यूरोप में स्थित एक देश है, राजधानी लंदन है, मुद्रा पाउंड स्टर्लिंग है, प्रधानमंत्री हैं कीर स्टारमर। अगला question, Mazagon dock shipyard limited ने भारत की पहली मिडगेट पनडुब्बी बनाई है, इसका क्या नाम है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी एरोवाना। डिटेल में अगर हम समझें, मुंबई के Mazagon dock shipyard limited MDL ने भारत की पहली मिडगेट पनडुब्बी एरोवाना बनाई है। रक्षा सचिव गिरिधर अरमाने ने इस पनडुब्बी को लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, Indian oil corporation limited IOCL ने XP hundred की पहली खेप किस देश में निर्यात की है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए श्रीलंका। डिटेल में अगर हम समझें, Indian oil corporation limited IOCL ने श्रीलंका को 100 ऑक्टेन प्रीमियम ईंधन यानी कि XP hundred की अपनी पहली खेप निर्यात करके एक महत्वपूर्ण मुकाम हासिल किया। प्रीमियम हाई एंड वाहनों के लिए डिज़ाइन किया गया उच्च गुणवत्ता वाला ईंधन मुंबई में जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट से भेजा गया है। अगला क्वेश्चन है, मई 2024 में नागरिकता संशोधन कानून के तहत पहली बार कितने लोगों को मान्यता दी गई है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए 14 लोगों को। अगला क्वेश्चन है हमारा, वर्ष 2024 में ब्रू प्रवासी ने किस राज्य में पहली बार मतदान किया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी त्रिपुरा। अगला क्वेश्चन, मई 2024 में पुरातत्वविदों ने किस राज्य के मंगलुरु शहर में रॉक कला का पहला साक्ष्य खोजा है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कर्नाटक। ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, श्रीलंका में भारतीय मूल के तमिलों के 200 वर्ष पूरे होने की स्मृति में जारी किया गया पहला डाक टिकट किसने प्राप्त किया है? आंसर हो जाता है ऑप्शन ए श्री श्री रविशंकर ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, मई 2024 में एआई के लिए आईएसओ 42001 2023 प्रमाणन प्राप्त करने वाली दुनिया की पहली आईटी कंपनी कौन सी बनी है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी इन्फोसिस।
अगला क्वेश्चन है हमारा, और फ्रेंड्स इससे पहले आपको इन्फोसिस के बारे में बता देता हूँ। 2 जुलाई 1981 को स्थापना हुई थी। मुख्यालय बेंगलुरु कर्नाटक में है। सीईओ है सलील पारेख। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में भारत का पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया गया है? राइट राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए बिहार, बिहार के पटना शहर में। अगला क्वेश्चन है, आज़ादी के बाद समान नागरिक संहिता यानी कि यूसीसी अधिनियम लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी उत्तराखंड। डिटेल में अगर हम समझें, यूसीसी के बारे में जानते हैं, फुल फॉर्म होता है समान नागरिक संहिता। यूसीसी में पर्सनल लॉ के ख़त्म करके को ख़त्म करके सभी के लिए एक जैसा कानून बनाए जाने का प्रावधान है, यानी उत्तराखंड में रहने वाले हर नागरिक के लिए निजी मामलों में भी एक समान कानून होगा, चाहे वह किसी भी धर्म या जाति का क्यों ना हो। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपसे पूछा जाए कि यूसीसी लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है तो, तो गोवा होगा, और अगर पूछा जाए कि आज़ादी के बाद तो कौन सा है, उत्तराखंड है। अगला क्वेश्चन, मई 2024 में इंटरनेशनल क्रायोस्फीयर क्लाइमेट इनिशिएटिव के अनुसार अपने सभी ग्लेशियर खोने वाला पहला देश कौन सा बन गया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी वेनेजुएला। डिटेल में अगर हम समझें, इंटरनेशनल क्रायोस्फीयर क्लाइमेट इनिशिएटिव के अनुसार वेनेजुएला पहला देश है जिसने अपने सभी ग्लेशियर पूरी तरह से खो दिए हैं। आगे अगर मैं आपको बताऊं, वेनेजुएला में मौजूद पांच ग्लेशियर पहले ही गायब हो चुके थे, अब आखिरी ग्लेशियर हम्बोल्ट भी पिघल गया है। इसका कारण है क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत का पहला tri service common defence station कहाँ पर स्थापित किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए महाराष्ट्र के मुंबई में। डिटेल में अगर हम समझें, पहली बार मुंबई में tri service common defence station बनाने की योजना बन रही है। इसमें थल, वायु और नौसेना के कॉमन स्टेशन मुंबई में होगा। इस कदम का उद्देश्य एकीकृत थिएटर कमांड के निर्माण से पहले तीनों सेनाओं के बीच संयुक्तता हासिल करना है। अगला क्वेश्चन, किस भारतीय कंपनी ने फ्रांस के पेरिस में अपना पहला मानव केंद्रित एआई उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया है? राइट आंसर हो जाएगा option B Tata consultancy services यानी कि टीसीएस। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, वर्ष 2024 में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने चंद्रमा पर पहला चंद्र लूनर स्टेशन जिसका नाम है flexible levitation on a track यानी कि फ्लॉट बनाने की घोषणा करी है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नासा। ठीक है, अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा ने चांद पर पहला रेलवे सिस्टम खड़ा करने की योजना बनाई है, ठीक है, और जिसका नाम है फ्लोट। फ्लोट में मैग्नेटिक रोबोटिक्स थ्री लेयर वाले फिल्म ट्रैक के ऊपर हवा में उड़ते रहेंगे। इस ट्रैक में ग्रेफाइट की परत होगी जो रोबोट्स को डायमैग्नेटिक लेविटेशन के जरिए फ्लोट करवाएगी। तो आपको ध्यान रखना है, चंद्रमा पर पहला चंद्र लूनर सिस्टम बोल लो या स्टेशन बोल लो, ठीक है, ये नासा जो है ये बनाएगा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस शहर में भारत का पहला शहरी रोपवे अगस्त 2024 तक बनकर तैयार हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी वाराणसी। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, नॉर्वेस्टर्स का अध्ययन करने वाला भारत का पहला शोध केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ओडिशा राज्य में। डिटेल में अगर हम समझें, नॉर्वेस्टर का अध्ययन करने के लिए भारत का पहला अनुसंधान परीक्षण केंद्र तैयार हो रहा है। नॉर्वेस्टर एक स्थानीय तूफान और वर्षा की घटना है जो भारत और बांग्लादेश में गर्मियों के महीने में होती है। नियंत्रण केंद्र ओडिशा के भद्रक जिले के चांदबली में होगा। अगला क्वेश्चन है, गेल इंडिया लिमिटेड ने भारत का पहला हरित हाइड्रोजन संयंत्र कहाँ शुरू किया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मध्य प्रदेश के विजयपुर में। ये आपको ध्यान रखना है। डिटेल में अगर हम समझें, मध्य प्रदेश के विजयपुर में स्थित यह संयंत्र गेल के नए और वैकल्पिक ऊर्जा स्रोतों के क्षेत्र में कदम रखने का प्रतीक है। यह अभिनव ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट 4.3 टन प्रतिदिन हाइड्रोजन का उत्पादन करने की प्रभावशाली क्षमता का दावा करता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, पहली बार किस हवाई अड्डे को भारतीय उद्योग परिसंघ के सतत विकास उत्कृष्टता केंद्र द्वारा शून्य अपशिष्ट से लैंडफिल प्रमाणन प्राप्त हुआ है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तिरुवनंतपुरम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने देश की पहली घरेलू gene therapy CAR T cell कहाँ पर लॉन्च की है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आईआईटी बॉम्बे। यह जीन आधारित थेरेपी ब्लड कैंसर के साथ साथ और भी कई कैंसर के इलाज में मदद करेगी। कार टी सेल थेरेपी को बायो साइंस और बायो इंजीनियरिंग विभाग के प्रोफेसर राहुल पुरवार ने आईआईटी बॉम्बे में अपनी टीम के साथ स्टार्टअप इम्यूनो एसीटी में विकसित किया है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, मार्च 2024 में पहला परमाणु ऊर्जा शिखर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ब्रुसेल्स बेल्जियम में। अगर हम बात करें परमाणु ऊर्जा, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी की 1957 में स्थापना हुई थी, वीना ऑस्ट्रिया में इसका हेडक्वार्टर है। महानिदेशक है Rafael Mariano Grossi. Next question करवाने से पहले फ्रेंड्स आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि आपके Ravi Sir की जो eBOOK की वेबसाइट है वो है W W W dot Ravi books P D F dot com. इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। यहाँ पे आपको हमारी current affairs, polity, history, GK, ठीक है, और जो हमारी Current Affairs की अर्धवार्षिकी है जनवरी से लेकर जून तक की फ्रेंड्स वो भी लॉन्च हो चुकी है, ठीक है। मतलब हर टाइप के हमने क्वेश्चन इसमें इंक्लूड किए हैं। टोटल मिला के 5000 के आसपास हमने क्वेश्चन इसमें डाले हुए हैं। तो आपके exam के लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगी हमारी eBooks. कम टाइम में आप किसी भी exam की तैयारी कर सकते हो Ravi Sir की eBOOK के द्वारा। तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नासा का ड्रैगन फ्लाई रोटरक्राफ्ट मिशन शनि के किस चंद्रमा पर जाने वाला पहला मिशन है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए टाइटन। डिटेल में अगर हम समझें, नासा का ड्रैगन फ्लाई रोटरक्राफ्ट मिशन शनि के सबसे बड़े चंद्रमा टाइटन पर भेजा जाएगा। यह मिशन जुलाई 2028 में लॉन्च होगा और 2034 में टाइटन की सतह पर पहुंचेगा।
अगला क्वेश्चन, कौन सा देश चार दिन वर्क वीक वाला एशिया का पहला देश बन गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सिंगापुर। अगला क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश राज्य का पहला glass skyway bridge sky walk bridge कहाँ बनाया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चित्रकूट। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, कहाँ की शोम्पेन जनजाति ने पहली बार लोकसभा मतदान में भाग लिया है? राइट आंसर हो जाएगा option D Great Nicobar. Great Nicobar की है शोम्पेन जनजाति जिसने पहली बार लोकसभा मतदान में भाग लिया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस देश में पहली बार हिंदी रेडियो रेडियो का प्रसारण शुरू हुआ है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कुवैत में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान the order of Druk Gyalpo प्राप्त करने वाले पहले विदेशी शासन अध्यक्ष कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नरेंद्र मोदी जी। अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश मेनिनजाइटिस के लिए टीका लगाने वाला पहला देश बना है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नाइजीरिया। ये आपको ध्यान रखना है। डिटेल में अगर हम समझें, नाइजीरिया डब्ल्यू एच ओ द्वारा अनुशंसित Men five C V slash Men five conjugate vaccine देने वाला पहला देश बन गया है जो मैनन मेनिंगोकोकल बैक्टीरिया के पांच उपभेदों से बचाता है। अगर हम बात करें मेनिनजाइटिस की, एक संक्रमण रोग है जो मस्तिष्क और रीढ़ की हड्डी को घेरने वाली झिल्लियों में सूजन का कारण बनता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन सा अस्पताल देश का पहला सरकारी अस्पताल बन गया है जहां piezo electric bone conduction hearing implant संचालित किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कमांड अस्पताल पुणे। अगला क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने अपना पहला एआई संचालित डीजल डिजिटल हेल्थ प्रमोटर किस नाम से लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सारा नाम से। सारा का अर्थ देख लेते हैं, स्वास्थ्य के लिए स्मार्ट एआई संसाधन सहायक, इंग्लिश में होगा smart AI resources assistant for health. Next है हमारा क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल में 150 मैच खेलने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सुनील छेत्री। ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, पृथ्वी के सबसे दूरस्थ बिंदु नीमो तक पहुंचने वाले दुनिया के पहले व्यक्ति कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी क्रिस ब्राउन। ये आपको ध्यान रखना है। और आपको बताना चाहता हूँ पॉइंट नीमो जो है न्यूजीलैंड के पूर्व में दक्षिणी प्रशांत महासागर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है हमारा, टी ट्वेंटी मैच में बारह हज़ार रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए विराट कोहली। विराट कोहली ने एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में चेन्नई सुपर किंग्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के बीच 2024 आईपीएल के उद्घाटन मैच के दौरान यह उपलब्धि हासिल करी है। अगला क्वेश्चन है, किस देश के डॉक्टरों ने पहली बार इंसान में सुअर की किडनी का सफल प्रत्यारोपण किया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अमेरिका।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, मार्च 2024 में भारत का पहला आयुर्वेदिक रेस्तरां सोमा कहाँ पर शुरू हुआ है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य द्वारा भारत का पहला सरकारी स्वामित्व वाला OTT platform C space launch किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, केरल। केरल ने भारत का पहला सरकारी स्वामित्व वाला OTT platform C space launch किया है। इसका उद्देश्य लोगों को सार्थक जानकारी प्रदान करना और क्षेत्र के विशाल अवसरों का लाभ उठाना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत का पहला भारत स्टीम बॉयलर एक्सपो 2024 का उद्घाटन कहाँ किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, गुवाहाटी, असम में। ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, गर्भपात को संवैधानिक अधिकार बनाने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बना है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, फ्रांस। नेक्स्ट है, उस महिला रोबोट अंतरिक्ष यात्री का नाम क्या है जो गगनयान मिशन 2024 से पहले अंतरिक्ष में उड़ान भरेगी? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी, व्योम मित्र। नेक्स्ट है, भारत में पहली हिम तेंदुआ गणना के अनुसार किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में हिम तेंदुओं की आबादी सबसे अधिक है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लद्दाख। कितने हैं? 477। सौ प्रतिशत घरेलू नल जल कनेक्शन हासिल करने वाला भारत का पहला उत्तर पूर्वी राज्य कौन सा बना है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अरुणाचल प्रदेश। ये आपको ध्यान रखना है। केंद्र सरकार के जल जीवन मिशन का लक्ष्य 2024 तक सभी ग्रामीण घरों में पाइप से पानी उपलब्ध कराना है। इस योजना के माध्यम से देश के प्रत्येक घर तक स्वच्छ पानी उपलब्ध करवाया जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत के किस राज्य में दुनिया की पहली मेलेनिस्टिक टाइगर सफारी स्थापित की जाएगी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ओडिशा के मयूरभंज में। मेलेनिस्टिक बांध बंगाल टाइगर का ही दुर्लभ प्रकार है। इन बाघों को ब्लैक टाइगर्स भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस राष्ट्रीय राजमार्ग पर भारत के पहले राजमार्ग स्टील स्लैग रोड खंड का उद्घाटन किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा option A, N H sixty six. ये आपको ध्यान रखना है। N H sixty six Mumbai Goa राष्ट्रीय राजमार्ग पर भारत के पहले राष्ट्रीय राजमार्ग स्टील स्लैग रोड खंड का उद्घाटन किया गया है। अगला क्वेश्चन है, जून 2024 में भारतीय सेना को नागास्त्र वन आत्मघाती ड्रोन का पहला बैच प्राप्त हुआ, इसे किसके द्वारा निर्मित किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा option A, economic explosive limited यानी कि ई ई एल महाराष्ट्र के द्वारा।
जून 2024 में किस राज्य को भारत का पहला global centre for enterprise risk management स्थापित करने के लिए लाइसेंस प्रदान किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ओडिशा को। ये आपको ध्यान रखना है। डिटेल में अगर हम समझें, institute of risk management India affiliate ने श्री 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 यूनिवर्सिटी ओडिशा को भारत का पहला global centre for enterprise risk management स्थापित करने के लिए लाइसेंस प्रदान किया। इसका प्राथमिक उद्देश्य स्थानीय संगठनों और सरकारी निकायों के साथ साझेदारी के माध्यम से पूर्वी भारत में सुरक्षित वातावरण बनाना है। अगला क्वेश्चन है, एशियाई जिम्नास्टिक चैंपियनशिप 2024 में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय जिम्नास्ट कौन बनी है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी दीपा कर्माकर। ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे को पहली हाइड्रोजन ईंधन सेल बस किसके द्वारा सौंपी गई है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आईओसीएल के द्वारा। ये आपको ध्यान रखना है। आईओसीएल की बात करते हैं, 30 जून जून 1959 को स्थापना हुई थी, मुख्यालय नई दिल्ली में है, अध्यक्ष अध्यक्ष हैं श्रीकांत माधव वैद्य। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय एरोस्पेस प्रयोगशाला यानी कि एनएएल के उपग्रह पर एसएआर तकनीक का परीक्षण करने वाली दुनिया की पहली निजी कंपनी कौन सी बन गई है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गैलेक्सी आई। ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, ईदाशीषा नोंगरांग को किस राज्य की पहली महिला पुलिस महानिदेशक यानी कि डीजीपी नियुक्त किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मेघालय। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत की पहली स्वदेशी रूप से डिज़ाइन की गई माइक्रोचिप सिक्योर आईओटी को किस कंपनी ने लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी माइंडग्रोव टेक्नोलॉजी ने। भारत की पहली स्वदेशी रूप से डिज़ाइन की गई माइक्रोचिप सिक्योर आईओटी को आईआईटी मद्रास से जुड़े सेमीकंडक्टर स्टार्टअप माइंडग्रोव टेक्नोलॉजी ने लॉन्च किया है। यह chip TV, washing machine, air conditioner और रेफ्रिजरेटर जैसे उपभोक्ता इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरणों के लिए डिज़ाइन की गई है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सौर ऊर्जा निगम यानी कि एसईसीआई ने किस राज्य में भारत की सबसे बड़ी सौर बैटरी ऊर्जा भंडारण प्रणाली यानी कि B E S B E S S की शुरुआत की है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी छत्तीसगढ़ के राजनंद गांव में। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में भारत के पहले स्किल इंडिया सेंटर का उद्घाटन किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ओडिशा राज्य में। और ओडिशा का जो संबलपुर है यहाँ पर भारत के पहले स्किल इंडिया सेंटर का उद्घाटन हुआ है। केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने ओडिशा के संबलपुर में भारत के पहले कौशल भारत केंद्र का उद्घाटन किया, जिसका उद्देश्य युवाओं को उद्योग प्रासंगिक कौशल से लैस करना और सामाजिक आर्थिक विकास को बढ़ावा देना है। नेक्स्ट है, वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए जीडी बिरला पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला वैज्ञानिक कौन बनी है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अदिति सेन डे।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, कौन सा राज्य हेलीकॉप्टर इमरजेंसी मेडिकल सर्विस देने वाला भारत का पहला राज्य बनेगा? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उत्तराखंड राज्य हेलीकॉप्टर इमरजेंसी मेडिकल सर्विस देने वाला भारत का पहला राज्य बनेगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के अयोध्या में राम मंदिर का दर्शन करने वाले पहले विदेशी नेता कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बिमान प्रसाद, जो कि हैं फिजी के उप प्रधानमंत्री। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला एआई शहर कहाँ बनाया जाएगा, यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शहर कहाँ पर बनाया जाएगा? ऑप्शन बी लखनऊ में। उत्तर प्रदेश के मथुरा जिले के वृंदावन में पहले ऑल गर्ल्स सैनिक स्कूल का उद्घाटन किसने किया? आंसर हो जाता है ऑप्शन बी राजनाथ सिंह ने। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं, गर्ल्स सैनिक स्कूल का नाम है संविद गुरुकुलम गर्ल्स सैनिक स्कूल। लक्ष्य क्या है? छात्रों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना और शिक्षा के साथ साथ सशस्त्र बलों में शामिल होने के लिए अनुकूल वातावरण प्रदान करना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, दुनिया की पहली एआई राजनयिक विक्टोरिया शी को किस देश द्वारा विकसित किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यूक्रेन के द्वारा। नेक्स्ट है, भारत के पहले सौर ऊर्जा शहर का उद्घाटन कहाँ पर हुआ है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सांची, मध्य प्रदेश में भारत के पहले सौर ऊर्जा शहर का उद्घाटन हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत का पहला मानचित्र कला संग्रहालय कहाँ पर खुला है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उत्तराखंड के मसूरी में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारत के पहले वैदिक theme park Ved one park का उद्घाटन कहाँ किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नोएडा, उत्तर प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किस राज्य में भारत का पहला एकल खंभों वाला एक्सप्रेसवे द्वारका एक्सप्रेसवे का उद्घाटन किया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी गुरुग्राम, हरियाणा में। बिजनेस मैनेजमेंट में हार्वर्ड विश्वविद्यालय का पाठ्यक्रम पेश करने वाला भारत का पहला विश्वविद्यालय कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चंडीगढ़ विश्वविद्यालय, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, दुनिया का पहला देश कौन सा है जिसने वर्ष 2030 से पशुधन उत्सर्जन कार्बन टैक्स लगाने की घोषणा की है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी डेनमार्क। बात हुई फ्रेंड्स यहाँ पे डेनमार्क की। डेनमार्क यूरोप में है, राजधानी कोपेनहेगन है, मुद्रा क्रोन है, प्रधानमंत्री हैं मैटे फ्रेडरिक्सन। नेक्स्ट है, जून 2024 में जंगल की आग का पता लगाने के लिए पहला उन्नत एआई सिस्टम कहाँ पर लॉन्च हुआ है? राइट आंसर हो जाएगा option C Pench tiger reserve, ये आपको ध्यान रखना है। डिटेल में अगर हम इस बात को समझें तो इस अत्याधुनिक प्रणाली में हाई रेजोल्यूशन कैमरा लगा है जिसकी दृश्य सीमा पंद्रह किलोमीटर है, जो टाइगर रिजर्व के 350 वर्ग किलोमीटर से अधिक क्षेत्र को कवर करता है। पेंच टाइगर रिजर्व भारत के प्रमुख बाघ अभ्यारण्यों में से एक है और दो राज्यों मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में फैला अभ्यारण्य है। तो फ्रेंड्स ये आपको मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट हंड्रेड क्वेश्चन करवाए। टॉपिक का नाम था हमारा भारत में पहला, इस टॉपिक से रिलेटेड। देखो फ्रेंड्स इस टॉपिक से ना हर एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ना, आपको क्वेश्चन ज़रूर देखने को मिलेगा इसमें से, ठीक है। मैंने आपको सौ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा दिए। अगर आपके लिए अब दो क्वेश्चन का टेस्ट आ गया जिसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। तो पहला है, भारत के शहर में खगोलीय पर्यटकों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से पहली नक्षत्र सभा का आयोजन किया गया। चार ऑप्शन है आपके पास। दूसरा क्वेश्चन है, जून 2024 में बेहतर न्याय प्रदान करने के लिए किस राज्य ने पहली गवाह संरक्षण योजना को मंजूरी दी है? चार ऑप्शन है। दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने मुझे कमेंट बॉक्स में देना है। आपको वीडियो कैसी लगी है आपने अपना फीडबैक भी मुझे ज़रूर देना है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आई होगी। अब आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, सबसे ज़्यादा ज़रूरी कि आपने हमारी eBOOK की वेबसाइट है W W W dot Ravi books P D F dot com, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या कहीं पे कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए। यहाँ पे आपको मेरी current affairs, polity, history, geography all subject की eBOOK मिल जाती है। कम टाइम में आप किसी भी exam की तैयारी कर सकते हो मेरी इस eBOOK के द्वारा, ठीक है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स आप ना मोबाइल एप्लीकेशन भी इंस्टॉल कर लेना, Ravi Study GK नाम से है, ठीक है, प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। यहाँ पे आप फ्री टेस्ट में जाके डेली करंट अफेयर का टेस्ट लगा सकते हो, ठीक है। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैंने आपको ये बताया फ्रेंड्स कि जो हमारा current affairs by Ravi YouTube channel है ना, उसे आप ज़रूर इंस्टॉल कर, मतलब उसे आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। यहाँ पे आप डेली करंट अफेयर की क्लास ले सकते हो। सुबह पाँच बजे क्लास आती है। सबसे खास बात क्या है कि ना पंद्रह क्वेश्चन सबसे ज़्यादा करवाए जाते हैं कम टाइम में हंड्रेड परसेंट रिजल्ट के लिए। तो फ्रेंड्स एक बार आप डेमो क्लास लेके ज़रूर देखिए, आपको फ़र्क दिख जाएगा कि हम किस तरह की क्वालिटी डिलीवर करते हैं। आपको वीडियो कैसी लगी कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.